आलिया भट ने एक शो के दौरान देश के प्रधानमंत्री का नाम गलत बता दिया था उसके बाद से ही आलिया पर तरह तरह के बेवकूफी भरे जोक्स बनते रहते हैं लेकिन हम आपको बता दें कि आलिया भट ने फाइनली ये मान ही लिया की वो बेवकूफ है और जबरदस्ती वो खुद को intelligent proof नहीं करना चाहती आलिया ने बताये कि वो खुद का मजाग बनने से परिशान नहीं है बलकि वो तो खुद चाहती है कि उन पर जोक्स बनते रहे अगर उन पर जोक्स बनने बंद हो गए तब वो ज्यादा परिशान हो जाएंगी आलिया ने कहा कि वो intelligent होने का नाटक करने से अच्छा बेवकूफ ही रहना पसंद करेंगी लाइफ में करने के लिए और भी काम है और आलिया उसी पर ध्यान देना चाहती है वेल हम तो यही कहेंगे कि याल या जो भी हो भले आपको इन सब बातों से कोई फर्क पड़े या ना पड़े लेकिन कहीं न कहीं न कहीं इन सब का असर आपकी personality पर तो पड़ता ही है तो बेटर होगा कि आप बॉलिवड में अपनी acting के लिए ही जानी जाए ना कि अपनी किसी बेवकूफान आप बातों के लिए News Express के रपोर्ट